हेलो दोस्तो मैं दीपक आप से भी का स्वागत करता हूँ दोस्तो आज हम लो देखेंगे सर्च इंजन अप्टमाजिशन होता क्या है जिसको हम लो सौट में बोलते हैं एस इंपो तो दोस्तो इसके सबसे पहले हिस्ट्री जानते हैं संचीफ में हिस्ट्री देखते हैं तो अन्य सब्सक्राइब दूनिया का सबसे पहला website launch हुआ था उसके बाद से बहुत सारे website launch होता गिया होता गिया उसके बाद से जब देखा गिया है कि यार content तो बहुत ज्यादा हो गये हैं internet पे उसको access कैसे करें structure form में कैसे आम वहीं access कर पाएं तो तब ACEO का अविश्कार हुआ ऊसी समय बना था एशियो अन्नेश cultiv अधान एक एन्वीर में उसके बात से सार एंजन बने उसके पास से या हूइ आया भोख से जो टोट ऑर जुगल एता दोश्य ऐसी मुझ्ञे आता गया और यह करते गया अन्नी से कांवेर में उन्होंने google.com का उन्होंने domain खरीदा उसके पास से google के domain लेने के बाद इसका background को नाम करके उसको google कर दिया गया उसके पास से बहुत सारे algorithm basis ते search engine को यह किया गया तो तो इसको हम जाने के search engine होता क्या है तो तो यह ऐसा process है जिससे कि अपने site को target traffic को आप increase करते हैं जिसके search engine जो optimization होता है उसके थुरू आप उसके algorithm को optimize करके और इंप्रूब करते हैं ranking बढ़ाते हैं कि search engine में आपके content आए जैसे कि suppose मान लिए कि कोई भी piece of content है या website है तो search engine में कोई भी search करे तो उसका rank को करे और उसके top पर आये दोस्तों यह search engine का main उदेश्या होता है तो यह एक तरह सा process है या practice बोल सकते हैं जो जादा सजादा customer को targeted organic रूप से अपने website बलाने को बोलते हैं तो उसको थोड़ा simple करते हैं थोड़ा तो इसको देखते हैं कि यह search engine optimization एक एक ऐसा process है जिससे कोई भी internet पर content को या optimize करके आप उसको टॉप पलाते हैं या एक उसके rank को बढ़ाते हैं जो गूगल आपके top पर देखाता है तो इसी को हम दो search engine optimization बोलते हैं दोस्तों तो यह रहा आज के हमारा दोस्तों अगर आपको वीडियो या अच्छा लागा हो त लाइक कीजिए कमेंट कीजिए साथे हमारा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ओके दोस्तों थैंक्यू थैंक्स पर वाचिंग